असलाम उलेकूं कैसे आप सब उमीद करती हूं आप लोग ठीक ठाक होंगे खैर-खैरियास होंगे इंशाला जी तो आज मैं बनाने जा रही हूं चना आलू प्लाव मज़ेदार सा यहां मैंने पैन में लिया है आधा कपोयल और इसमें एक मीडियम साइज का प्यास मैंने काट के डाल दिया है इस साथ अमने प्यास को ब्रॉम कर लेना है और फिर मैं इसमें शामिल करूंगी लसन अदर का पेस्ट दो टीस्पून एक तीस्पून लसन का पेस्ट एक तीस पून अदरख का पेस्ट इसे डाल के मैं दो मिट तक इसे पकाऊंगी प्राई करूंगी लसन अदरख गो एक मैंने आलू लिया था चोटो चोटो चोटा मैंने सो काट लिया है और एक ही टिमाडल लिया था और हरी मिल्चे इनको मैं बीच में डाल दूँगी त उआ डीजुए 6-7 भी तंब लिया है एक तीसमों नमक और बियानी अमक और जोटेबल जोड़ स्पून ऑधा टीजों मेरे मिच्थ लिया है एक तीसमोन कर् i am I a Sao शाला लिए है इसे डाल के अच्छे से मैं इसको मिन्हों लूनाऊब लूगी क मैं मसालों का टेस्ट है वो चनों में अच्छे से अच्छे से उफबस जाए चने हुबालते वे मैंने एक टीज़्पून नमक उसवक डाला था और एक टीज़्पून मैं इसवक डाल रही हूं और अब मैं शामिल करूँ लए हूं गांशे चार खाने के बड़े चमद मिन दही शामिल किया इसमें अपूर शुरों हों की अखेजि़ को माने चावल है नियुकिकर हैं करा कौदा हूं और ढखके मैं इसे पतने के लिए रख दूँगी बुआय लाने के बाद मैं दो से तीन मिंट तक पकाऊंगी इसको और यहां दो से तीन मिंट हो चुके हैं इसे पकते वे अब इसमें चावल शामिल करूंगी अगर आपको आज की मेरी रेस्पी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मेरी वीडियो को जब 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 शेयर कीजिए और यहां चावलों का पानी यह खुश्क हो चुका है थोड़ा सा बिच में पानी है भी तो आप मैं इसको दम पे रख जूंगी चावलों को 5-6 मिंट के लिए यह बहुत ही मज़ेदार चना पलाव बनता है आप इसे राइते के साथ खाएं सिलाद के साथ खाएं और यहां गरमा गरा हमारा चना अलू पलाव रेडी है मैं आपको डिशाओ करके आप दिखाती हूं आप जुरूर बनाईएगा इसे अगर अब तक नहीं बनाया आपने दो और यहां आद मैंने डिशाओट कर लिया इसे इदे के मज़ेदार चना पलाव प्रेटी है हमारा खाने के लिए द्वाओं में याद रखेगा खुश रहेगा अल्ला हाफिज और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा कर दूलastes जर्ओं टाम लिए